हेलो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में आज हम पढ़ेंगे equations of lines parallel to x axis and y axis. देखिए दोस्तों, ये एक इक्वेशन है x minus two is equal to zero. दोस्तों ये कौन सी इक्वेशन है? देखिए इसमें वेरिएबल एक ही है और वेरिएबल की हाईएस्ट पावर है वन। तो दोस्तों ये लीनियर इक्वेशन है, वन वेरिएबल है, राइट। अब दोस्तों इस इक्वेशन का सॉल्यूशन अगर हमें निकालना हो तो देखिए टू इज इक्वल टू के राइट साइड आ जाएगा, तो सॉल्यूशन होगा x is equal to two. अब दोस्तों इस सॉल्यूशन को हम नंबर लाइन पे इजीली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए ये है नंबर लाइन जिसमें हम मिडल में जीरो को मार्क करते हैं, जीरो के राइट साइड सारे पॉजिटिव नंबर्स और लेफ्ट साइड सारे नेगेटिव नंबर्स होते हैं। तो दोस्तों ये रहा point x is equal to two. तो देखिए इस तरह से हम linear equation in one variable के सॉल्यूशन को नंबर लाइन पे इजीली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दोस्तों हमने पढ़ा हुआ है कि linear equation in one variable के सॉल्यूशन को हम नंबर लाइन पे ही रिप्रेजेंट कर सकते हैं, उसे हम कार्टेशियन प्लेन पे रिप्रेजेंट नहीं कर सकते क्योंकि दोस्तों इसमें सिर्फ एक ही वेरिएबल होता है, राइट। और कार्टेशियन प्लेन पे प्लॉट करने के लिए हमारे पास एक एक्स की वैल्यू भी होनी चाहिए और वाई की वैल्यू भी होनी चाहिए। लेकिन linear equation in one variable का जो सॉल्यूशन होता है उसमें हमारे पास सिर्फ x की ही वैल्यू होती है, राइट। तो हम नंबर लाइन का यूज करते हैं और, और उसे रिप्रेजेंट कर देते हैं। लेकिन दोस्तों आज हम ये देखेंगे कि क्या हम linear equation in one variable का ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। चलिए करके देखते हैं। देखिए दोस्तों इक्वेशन यही ले लेते हैं x minus two is equal to zero. ये linear equation in one variable है, लेकिन दोस्तों हम इसे linear equation in two variables की जनरल फॉर्म में तो रिप्रेजेंट कर ही सकते हैं, राइट। रिप्रेजेंट करने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए जनरल फॉर्म होती है a x plus b y plus c is equal to zero. अब दोस्तों इस इक्वेशन को हम जनरल फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? देखिए x वेरिएबल वाली टर्म है, y वेरिएबल वाली टर्म नहीं है, तो उसकी जगह हम लिख देंगे जीरो मल्टीप्लाई y। तो अब इक्वेशन होगी x plus zero y minus two is equal to zero. अब दोस्तों इस इक्वेशन को हमने जनरल फॉर्म में linear equation in two variables की जनरल फॉर्म में रिप्रेजेंट तो कर दिया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये equation linear equation in two variables बन गई रहेगी, तो ये वन वेरिएबल वाली ही, लेकिन हमने इसे सिर्फ रिप्रेजेंट किया है। ओके, अब दोस्तों इस इक्वेशन को यूज करके हम ये देखते हैं कि क्या हम इस इक्वेशन का ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए दोस्तों अगर हम y की वैल्यू ले लें जीरो, तो अब देखिए इक्वेशन होगी x plus zero multiply zero minus two is equal to zero. यहां से x minus two is equal to zero, x की वैल्यू आ गई टू। तो अब देखिए फर्स्ट सॉल्यूशन आ गया है टू कॉमा जीरो, x की वैल्यू टू आई है, y की वैल्यू हमने जीरो ली थी। ओके, इसी तरह से दोस्तों हम एक दो और सॉल्यूशन फाइंड आउट कर लेते हैं और फिर उनको ग्राफ पे प्लॉट करते हैं। देखिए अब y की वैल्यू ले लेते हैं वन, तो इक्वेशन होगी x plus zero multiply one minus two is equal to zero. तो x minus two is equal to zero, x की वैल्यू फिर से टू आई है, तो अब सॉल्यूशन होगा टू कॉमा वन, y की वैल्यू हमने वन ली थी। अब दोस्तों हम y की वैल्यू ले लेते हैं टू, तो इक्वेशन होगी x plus zero multiply two minus two is equal to zero. Again हमारे पास x की वैल्यू टू ही आएगी। ओके, तो अब दोस्तों थर्ड सॉल्यूशन हमने फाइंड आउट कर दिया है टू कॉमा टू।
दोस्तों यहाँ पे आप y की जो मर्जी वैल्यू ले लें, x की वैल्यू हमेशा 2 ही आएगी, क्योंकि दोस्तों जो y है, y वेरिएबल वाली टर्म है, उसका कोएफिशिएंट क्या है, 0 है। तो इसका मतलब आप अगर y की किसी भी वैल्यू के साथ 0 को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो 0 ही हो जाएगी टर्म, राइट। तो यहाँ से x की वैल्यू हमेशा हमारे पास 2 ही आएगी। ओके, तो अब इन तीनों सॉल्यूशन को हम इस ग्राफ पर प्लॉट करते हैं। देखिए फर्स्ट सॉल्यूशन है 2, 0, x की वैल्यू 2, y की वैल्यू है 0, तो ये पॉइंट होगा यहां पर। इसी तरह दोस्तों नेक्स्ट सॉल्यूशन है 2, 1, x की वैल्यू 2, y की वैल्यू 1, ये पॉइंट होगा यहां पर। नेक्स्ट इज 2, 2, x की वैल्यू 2, y की वैल्यू भी 2, ये पॉइंट होगा यहां पर। इसी तरह दोस्तों अगर आप y की वैल्यू 3 ले लें, ओके, तो देखिए x की वैल्यू क्या आएगी, अगेन 2 ही आएगी। तो अब x की वैल्यू 2 और y की वैल्यू 3, ये पॉइंट होगा यहां पर, राइट। इस तरह से दोस्तों आप जो मर्जी वैल्यू ले ले y की, जो पॉइंट्स हैं वो हमेशा इस स्ट्रेट लाइन पर ही बनेंगे। देखिए लाइन ड्रॉ कर देते हैं। तो अब दोस्तों ये लाइन है x plus zero y minus two is equal to zero, इस इक्वेशन की लाइन है। तो इस लेक्चर से हमने ये सीखा है कि linear equation in one variable का सॉल्यूशन नंबर लाइन पर एक पॉइंट की तरह दिखता है और दोस्तों कार्टेशियन प्लेन पर एक लाइन की तरह दिखता है which is parallel to either Y axis और X-Axis. ओके, तो अब देखिए ये लाइन Y-Axis के पैरेलल है, राइट। तो दोस्तों linear equation in one variable को हमने यहाँ पे जनरल फॉर्म में रिप्रेजेंट किया, उसके बाद उसके सॉल्यूशन फाइंड आउट किए और फिर उसे कार्टेशियन प्लेन पे हमें प्लॉट किया। ओके, तो इस लेक्चर के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में जिसमें हम एग्जाम्पल 9 सॉल्व करेंगे।
आई एम श्योर स्टूडेंट्स आपको ये लेक्चर काफी पसंद आया होगा और ऐसे ही मजेदार तरीके से अपने हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app को, जहां पर आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, जैसे कि back exercise solutions, tip videos, sample papers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.